नमस्कार आप सभी को, मेरा नाम याश्रादरी है आज हम बात करेंगे कि हमने इतनी सारी दवाया खाई उसके बाद क्या हुआ, हमारे पेट में गर्मी होगे और साथी साथ NCPT प्रॉब्लम, गेस्ट्रिक प्रॉब्लम और काफी सारी लोगों को वैसे भी नॉर्मली भी गेस्ट्रिक प्रॉब्लम रहती है उसके लिए हम कलर खरे भी यूज़ करेंगे जिससे क्या है, आपकी गेस्ट्रिक प्रॉब्लम में काफी जादा रिलीफ मिलेगा कई बार आपके फास होता है कि जो है, दबाई नहीं है और आपको कैसे प्रॉब्लम हो रही है तो उसको कम कैसे किया जाए, या एसिडिटी हो रही है, आपके एसिडिटी जादा है उसे कम कैसे किया जाए, उसके लिए हम कलर का यूज़ करेंगे, ग्रीन कलर का आप इसमें sketch color या फिर normal green color का pen यूज़ कर सकते हैं इसके लिए हम अपने हाथ के central point पे बिल्कुल central point पे ये आप देख लीज़े यहाँ पे हम एक गोला बना देंगे ठीक है एक यहाँ central point पे green color का गोला हो गया और दूसरी चीज़ क्या है एक यहाँ पे यहाँ पे जो यहाँ पे यहाँ से उठना शुरू होता है दोनों यह हमारे पहार टाइप में उठे हुए हैं इस जगा से आप देखिए साइड से अगर यह पहार उठे हुए हैं यह पांट है हमारा तो इसमें इनके बीच में यहाँ पे लेफ्ट हैंड में इन दो जगा पे हम ग्रीन कलर एपलाई करेंगे तो क्या होगा आपकी एसिडिटी एंड गेस्टिक प्रॉल्लम में आपको काफी जादा रिलीफ मिलेगा और इसे हम लेफ्ट हैंड में ही यूज करेंगे राइट हैंड में नहीं यूज करेंगे आपको इसमें पास साल से छोटे बच्चे एंड सेवंटी एर्स से जादा के बुजल्गों को ये लिए नहीं अपलाई दरना है ये चीज आपको ये थेरपी नहीं यूज करनी है ओके धन्यवाद